आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ fruit custard की रेसिपी, जो खाने में बहुत ही बढ़िया लगती है और बच्चों की तो फेवरेट होती है। जो बच्चे फ्रूट्स खाना पसंद नहीं करते हैं उनको fruit custard बनाकर सारे फ्रूट्स आप खिला सकते हो और बहुत शौक से वो खाते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल spice with flavour में। तो आपके पास जितने भी फ्रूट्स अवेलेबल हैं उससे आप ये रेसिपी बना सकते हैं। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैंने ले लिए हैं कुछ फ्रूट्स, जिनमें अमरूद है, जापानी फल है, बनाना है, अनार है, प्लम है, सेब है, अंगूर है और कीवी है। तो चलिए इनको काट लेते हैं। सबसे पहले हम जो है अमरूद को काट लेंगे। बिल्कुल छोटे छोटे पीसेस में हमें इन्हें कट करना है। अब हम काट लेंगे बनाना। कई लोगों को फ्रूट्स खाना बिल्कुल भी पसंद नहीं होता है, तो आप जैसे बच्चे भी हैं तो उनको भी फ्रूट्स खाना पसंद नहीं होता है, तो आप इस तरह से fruit custard बनाकर उनको फ्रूट्स खिला सकते हो। बहुत ही tasty लगते हैं, बहुत शौक से बच्चे खा भी लेते हैं। और इनको भी हमने गोल गोल काट लिया है। अब हम एप्पल काट लेंगे, सीड्स निकाल लेंगे इनके और इन्हें भी बीच में से कट लगा के बिल्कुल छोटा छोटा सा काट लेना है हमें। इसी तरह से प्लम काट लेंगे, जिसे आलू बुखारा भी बोलते हैं। ब्लैक वाले ग्रेप्स नहीं है तो प्लम का यूज़ कर रही हूँ, आपके पास हैं तो आप ब्लैक वाले ग्रेप्स डाल सकते हैं, बहुत अच्छे लगते हैं इसमें। और ग्रेप्स काट लेंगे अब, और इसके अंदर के जो सीड्स होते हैं उनको निकाल लेना है। और अब हम कीवी को काट लेंगे, इसका पहले छिलका उतार लेंगे। तो ये देखिए मैंने दोनों कीवी का छिलका उतार लिया है और इन्हें भी हमें कट कर लेना है छोटा छोटा।
इसी तरह से दूसरी वाली भी काट लेंगे। और अब हम काट लेंगे जापानी फल, जिसे अमर फल भी बोला जाता है। और आपकी तरफ इसे क्या बोला जाता है कमेंट करके ज़रूर लिखें। काफ़ी tasty होता है ये भी। तो इसे भी हम बिल्कुल छोटा छोटा हम काट लेंगे। आपको जो जो से फ्रूट्स पसंद हैं आप उन्हें इसमें ऐड कर सकते हैं। तो ये देखिए हमने इसे भी काट लिया है। अब हम छील लेंगे अनार को। तो ये देखिए अनार भी छील लिया है। तो चलिए अब गैस पे रख लेते हैं कढ़ाई और इसमें डाल लिया है मैंने एक liter दूध। और यहाँ पे मैंने हाफ कटोरी जो है नॉर्मल दूध के लिए है, गर्म दूध नहीं लेना है। और इसमें ऐड कर लिए हैं तीन या चार बड़े चम्मच custard पाउडर के और इसे मिला लेना है। दूध ठंडा ही लेना है, नहीं तो गर्म दूध में custard पाउडर अच्छे से मिलता नहीं है। और ये देखिए अच्छे से मिला लिया है, कोई लम्स नहीं है इसमें। तो इसे साइड में रख लेते हैं। और ये देखिए मैंने वेनिला custard पाउडर का यूज़ किया है इसमें। दूध जो है बॉईल हो गया है, तो इसको थोड़ा सा हिला लेंगे और इसमें अब डालेंगे custard पाउडर और थोड़ा थोड़ा करके हमें डालना है, साथ में इस दूध को हिलाते रहना है। और इसमें ऐड कर लेंगे एक कप चीनी। चीनी जो है आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो। और अच्छे से मिला लेंगे इन्हें। तो देखिए दूध जो है थिक होना स्टार्ट हो गया है। आप इस तरह से फिंगर से टच करके देख सकते हो, थिकनेस आ गई है। और थोड़ी देर इसको इसी तरह से पका लेना है और गैस बंद कर देंगे और इसे निकाल लेंगे अब बाउल में, ताकि जल्दी से ये ठंडा हो जाए। तो जितना मुझे बनाना है मैं उतना अभी निकाल रही हूँ।
और बाकी वाला रख लेंगे, उसको बाद में यूज़ कर लेंगे। तो इसमें आप ऐड कर लेंगे फ्रूट्स, क्योंकि जो दूध है वो ठंडा हो गया है। तो पहले डाल लिए हैं एप्पल, फिर डाल लिया है बनाना और अब डाल लेंगे गुआवा और साथ में डाल लेंगे जापानी फल, कीवी डाल लेंगे, प्लम डाल लेंगे, अंगूर डाल लेंगे और ऐड कर लेंगे अब अनार को और मिला लेना है इन सब चीज़ों को आपस में। ये देखिए अच्छे से इनको मिला लिया है। और अब इसे ऊपर से थोड़ा सा गार्निश कर लेते हैं अनार से। मैंने थोड़ा सा अनार, ग्रेप्स बचा लिए हैं और ये प्लम है, ग्रेप्स हैं, इनके साथ हमने इसे गार्निश कर लिया है। तो देखिए हमारा fruit custard जो है बनके तैयार हो गया है और बहुत ही बढ़िया ये बना है। देखने में भी बहुत अच्छा लग रहा है और खाने में तो बहुत ही बढ़िया है। हेल्दी रेसिपी है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बाय।